जय माता दी मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, आने वाले 24 घंटों में यानी कि दिनांक 13 जुलाई 2023 से मित्रों आपके जीवन में एक बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है। यह परिवर्तन पूरे जीवन को बदल कर रख देगा। मित्रों, बहुत खास वीडियो होने वाली है। एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनना और बड़े ही ध्यान से समझना। आइए सबसे पहले अगर हम नज़र डालें पंचांग पर, तो मित्रों आप सभी को बता देते हैं कि 13 जुलाई को गुरुवार का वार है। साथ में आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है, यानी कि मित्रों इस वक्त कमिका एकादशी है। वहीं आप सभी को बता देते हैं कि कृतिका नक्षत्र का निर्माण हो रहा है और शुल नामक योग बन रहा है। मित्रों, अगर सूर्य की स्थिति देखें तो सूर्य तो वृषभ राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह भी वृषभ राशि में ही विराजमान रहेगा। तो सूर्य और चंद्रमा की स्थिति मित्रों एक साथ होने पर आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, समस्त बातें समस्त ग्रह गोचर की चाल के आधार पर हम आपको बताएंगे। मित्रों, हमारी इस छोटी सी वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र लेकर आए हैं जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। तो आइए मित्रों, अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, हमारे गुरु जी कहते हैं कि यदि कोई आपको अच्छा लगता है तो अच्छा वो नहीं, अच्छे आप हैं, क्योंकि उसमें अच्छाई देखने वाली नज़र आपके पास है। मित्रों, भगवान हमारे जीवन में कुछ रिश्ते जो भेजता है वह जीवन को संवारने के लिए भेजता है। अगर आपके जीवन में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो आपको बहुत अच्छे लगते हैं, तो मित्रों जीवन में हमेशा ध्यान रखना कि वह फरिश्ता नहीं, एक बहुत ही बढ़िया रिश्ता है। तो आइए इस ज्ञान को अपने जीवन में अमल करते हुए आगे बढ़ते हैं मित्रों 24 घंटों के समय अंतराल की ओर। मित्रों बता देते हैं कि आपके लिए यह दिन बेहद शुभ रहने वाला है। जी हाँ, क्योंकि जितनी नकारात्मकता थी वह नकारात्मकता अब दूर होगी और आपका काम पुनः गति पकड़ेगा और मित्रों पुनः उसमें अचानक ही तेज बहाव आएगा और काम फिर से मित्रों बढ़िया चलने लगेगा। वहीं मित्रों शुभ परिणाम मिलने से आपके जीवन में कुछ उत्साह भी बना रहेगा और पूरे समय भाग दौड़ लगी रहेगी। कभी यहाँ तो कभी वहाँ आपको भागदौड़ करनी पड़ेगी। युवाओं को अपने अध्ययन और करियर के प्रति एकाग्रता रखने से सफलता मिलेगी। और अगर घर का कोई सदस्य किसी बात को लेकर नाराज है तो बातचीत के माध्यम से मित्रों वह नाराज व्यक्ति मान जाएगा। आपको बातें सुधारना है, ना कि बिगाड़ना है। सार्वजनिक स्थान पर थोड़ा संयमित रहने की ज़रूरत है, वरना मित्रों आपका मजाक बन सकता है। और अपनी पर्सनल बातें किसी के साथ भी शेयर ना करें। प्रॉपर्टी संबंधित कोई भी कार्य सावधानी से करें या स्थगित रखें। कोई भी पेपर वर्क करते समय पहले उस पेपर की अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर ले मित्रों। उस पेपर में लिखी एक एक बातों को मित्रों समझ लें। और बिजनेस करने वाले लोग नए प्रोजेक्ट को लेकर बहुत उत्साहित रहेंगे। अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन भी आपको मिलेगा और पार्टनरशिप संबंधित कामों में लिया फैसला फायदेमंद रहेगा। नौकरी में प्रोजेक्ट पूरे करने के लिए प्लान जरूर बना ले मित्रों। और हाँ, वैवाहिक संबंधों में चल रही गलतफहमियां दूर होगी तथा संबंधों में भी मधुरता आएगी। लव पार्टनर के साथ मुलाकात का अवसर मिलेगा और पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्थ्य संबंधित परेशानी से आपको कुछ राहत मिलेगी। मित्रों, समय पर अपनी दवाइयाँ लें तथा प्राकृतिक इलाज पर भी भरोसा रखें।
पुरानी गलतियों का अवलोकन करें और फिर आगे बढ़ें मित्रों, क्योंकि पुरानी गलतियों से सबक लेकर आप जो आगे बढ़ेंगे तो वह आगे बढ़ना आपको मित्रों बहुत बढ़िया लाभ दिलाएगा। वहीं परिस्थिति में बदलाव होने से आप सफल हो सकते हैं। पैसों से संबंधित समस्या दूर होगी और विद्यार्थियों की रुचि पढ़ाई में हो सकती है। जो लोग व्यापार से जुड़े हैं उन्हें अपने काम में रुचि होने लगेगी और अपने जीवन को सकारात्मक तरीके से देखने का नजरिया बनेगा। मित्रों, आपको बता देते हैं कि जीवन में आप जितनी ज़्यादा सकारात्मकता रखेंगे उतना ही बढ़िया आप लोगों के लिए रहेगा। करियर से जुड़ी जिन बातों में आप खुद को कमज़ोर समझते हैं उन बातों पर ध्यान दें, खुद को बेहतर बनाने की कोशिश करें और रिलेशनशिप में बदलाव करने के लिए आपको संयम बनाए रखना है। मित्रों, बता देते हैं कि आर्थिक लाभ के अवसर आप प्राप्त कर पाएंगे। नए परिचितों से धोखा खाने से बचना है। अपने विकल्प समझदारी से चुनें। पारिवारिक जीवन तनाव भरा रह सकता है तो आपको समझदारी से ही काम लेना होगा। हवा में बातें करेंगे तो प्रॉब्लम्स हो सकती है मित्रों, इसलिए हवा में बातें बिल्कुल भी ना करें। बता देते हैं कि भाई बहनों के साथ आपको मधुर संबंध बनाकर रखने हैं और किसी के भी प्रति जलन और ईर्ष्या की भावना नहीं रखनी है। तो आइए मित्रों, अब हम आपको बताते हैं कुछ चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, गुरु जी का एक छोटा सा उपाय है और गुरुवार का ही है। गुरु ग्रह को प्रबल करने के लिए सुबह स्नान के बाद देवगुरु बृहस्पति की पूजा करें। उसके बाद ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः मंत्र का जाप कम से कम एक माला करें। तुलसी की माला का उपयोग करें। मित्रों, आपके जीवन में सुख समृद्धि आएगी, धन एवं दौलत में वृद्धि होगी और अपार सुख आपको मिलेगा। वहीं मित्रों, एक और छोटा सा उपाय जान लीजिए, बहुत खास है। इस उपाय से दौड़ी चली आएगी मां लक्ष्मी। मित्रों, सावन में जरूर करें ये उपाय। चांदी के सिक्कों के साथ यदि सफेद कौड़ियाँ घर की तिजोरी में रखी जाएं तो निश्चित ही धन लाभ होना शुरू हो जाता है।
मित्रों, कौड़ियों को केसर या हल्दी से रंग कर पीले कपड़े में बांधकर घर की तिजोरी में रखने से लक्ष्मी जी हमेशा घर में निवास करने लगेगी। वहीं तिजोरी में, गले में या अलमारी में जहां पैसे रखते हैं वहां कौड़ियाँ रखने से अपार धन लाभ होने लगता है। तो मित्रों, यह थे छोटे छोटे उपाय। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य ही लिख दीजिएगा और दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी मित्रों जुड़।